दोस्तों, मेरी उम्र 19 साल की थी। उस समय मेरे स्कूल में गर्मियों की छुट्टी थी, तो मैं अपनी बड़ी बहन के घर कुछ दिनों के लिए रहने आ गई। दीदी की शादी को एक साल से अधिक समय गुजर चुका था और दीदी और जीजा जी अक्सर हमारे घर आया जाया करते थे, लेकिन मैं आज तक उनके घर एक बार भी नहीं आई थी। दीदी और जीजा जी दोनों बैंक में काम करते थे, लेकिन दोनों अलग अलग बैंकों में काम करते थे। मुझे दीदी के घर आए छः सात दिन हुए थे। एक दिन मैं घर पर अकेली थी तो जीजा जी अचानक बैंक से जल्दी घर वापस आ गए। मैं टीवी पर एक सीरियल देख रही थी तो जीजा जी मेरे पास आकर बैठ गए और बातें करने लगे। पिछले छः सात दिन में मैं जीजा जी के साथ काफ़ी फ्री हो गई थी। तब अचानक जीजा जी ने मुझसे पूछा कि क्या तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड है? मुझे उनकी बात सुनकर थोड़ी हैरानी हुई, लेकिन फिर थोड़ा सोचने के बाद मैंने कहा, अभी तक तो नहीं, लेकिन मेरी दोस्त का एक भाई है जिसे मैं पसंद करती हूँ। तब मैंने देखा उनके चेहरे की हंसी जैसे गायब हो गई थी। फिर उन्होंने बहुत गुस्से भरे अंदाज से पूछा, क्या तुम दोनों ने कभी एक दूसरे के साथ समय बिताया है? इस सवाल से मैं थोड़ा घबरा गई और मैंने बिना कुछ बोले ना में सिर हिला दिया। तब उन्होंने कहा, अब तुम बड़ी हो रही हो, इसलिए तुम्हें भी किसी लड़के के साथ की ज़रूरत महसूस होती होगी। उनकी इस तरह की बातें सुनकर मेरे दिल की धड़कन बढ़ गई और मैं थोड़ा डर गई थी, लेकिन फिर मैंने सोचा शायद वो मेरे बारे में कुछ और जानना चाहते हों। तब जीजा जी अपनी जगह से उठकर जाते हुए बोले कि अगर मैंने तुम्हारी दीदी से पहले तुम्हें देख लिया होता तो मैं तुम्हारी दीदी से शादी कभी ना करता। इतना कहकर वे किचन में चले गए। उनकी यह बात समझने में मुझे थोड़ा टाइम लगा, लेकिन मैंने सोचा शायद वो मजाक कर रहे होंगे, लेकिन उनकी बातें मुझे सोचने पर मजबूर करने लगी। इतने में डोर बेल बजी तो दीदी भी वापस आ गई थी। मैंने दरवाज़ा खोला तो मेरी उतरी हुई शक्ल देखकर दीदी ने पूछा, क्या हुआ, तुम ठीक हो? मैंने दीदी से कहा, हाँ सब ठीक है, बस कल रात ठीक से सो नहीं पाई। फिर कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए। एक दिन मैं थोड़ा लेट में सोकर उठी तो देखा दीदी अपने बैंक के लिए निकल चुकी थी। मुझे लगा शायद जीजा भी चले गए होंगे, तो मैं फ्रेश होकर किचन में जाकर अपने लिए चाय बनाने लगी। तभी अचानक जीजा जी पीछे से आए और कसकर मुझे पीछे से पकड़कर अपनी बाहों में ले लिया।
उस समय तो कुछ मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया और डर के मारे तो मैं सुन्न पड़ गई और मैं अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रही थी। इससे पहले कि मैं कुछ संभालती, उन्होंने मेरे गाल पर किस कर लिया और मेरे बदन के हर हिस्से पर अपना हाथ फेरने लगे। तब मैंने एक गहरी सांस ली और अपने आप को संभालना और उन्हें पीछे की तरफ धक्का देकर खुद से दूर कर दिया। उन्होंने दोबारा मेरे करीब आने की कोशिश की तो मैं ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। उन्होंने अपने एक हाथ से मेरा मुंह बंद कर दिया और दूसरे हाथ से मेरे दोनों हाथ पकड़कर बोले, अगर तूने अपनी बहन को या किसी को भी इसके बारे में कुछ भी बताया तो मैं तुम्हारी बहन को तलाक दे दूँगा। मैं इन सब बातों को काफ़ी डर गई थी। मैं नहीं चाहती थी कि मेरी वजह से मेरी दीदी का घर बर्बाद हो, इसलिए मैंने दीदी को इस वाक़े के बारे में कुछ भी नहीं बताया। उस रात मैं ठीक से सो भी नहीं पाई। अगले दिन मेरे जीजा और दीदी दोनों लोग बैंक चले गए थे। उस रात में मैं अपने कमरे में लेटी हुई थी तथा सोने की कोशिश कर रही थी। तभी अचानक देखा कि कोई मेरे रूम का दरवाज़ा खोलकर सीधा अंदर आकर मेरे साथ बेड पर लेट गया। मुझे समझने में एक मिनट भी देर नहीं लगी कि ये मेरे जीजा जी हैं। मुझे जीजा जी की वह बात याद थी जो उन्होंने कल मुझसे कहा था। इसी डर की वजह से मैं, मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी कि कहीं मेरी वजह से दीदी का घर बर्बाद ना हो जाए। फिर जीजा जी मेरे पास आए और बोले, मैंने तुम्हारी दीदी को नींद की दवाई पानी में मिलाकर दे दी है, इसलिए अब वो सुबह तक जाग नहीं पाएंगी। मैंने जीजा जी से हाथ जोड़कर कहा, प्लीज़ आप मेरे साथ ऐसा ना करो। लेकिन उनके सर पर तो उस समय कुछ और ही सवार था। उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी और मेरे साथ वो सब करने लगे जिसके बारे में मैं सोच भी नहीं सकती थी। मारे डर के मेरा पूरा शरीर कांपने लगा। मैं मिन्नतें करती रही, उन पर इसका कोई असर नहीं हुआ। मेरे पूरे बदन को चूमने और दबाने के बाद उन्होंने वो काम करना शुरू कर दिया जो मुझे बहुत दुख पहुंचा रहा था। उस दर्द को मेरे लिए बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी ने मेरे नीचे लोहा पिघलाकर डाल दिया हो। उनके इस कृत्य में मैं कुछ देर के बाद बेहोश हो गई। जब मेरी आँख खुली तो मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी थी और मैं पूरी तरह से टूट गई थी। इसके बाद जीजा जी ने इसे रोज़ काम मामूल बना लिया था और मैं बस दीदी की वजह से ये सब बर्दाश्त करने को मजबूर थी।
पंद्रह बीस दिन तक लगातार ये सिलसिला चलता रहा। फिर एक दिन पता नहीं कैसे दीदी मेरे पास आई और उसने कहा, तुम्हारे और जीजा के बीच क्या चल रहा है? मुझे सब सच बता दो, वरना मैं मम्मी पापा को लाकर बुलाकर उनके सामने सारा सच खोल दूँगी। दीदी की ये बात सुनकर मैं काफ़ी घबरा गई और दीदी से पूछा, कैसा सच? तब दीदी ने कहा कि तुम्हारे और तुम्हारे जीजा के बीच ये सब का क्या चल रहा है। मैं दीदी की बात सुनकर काफ़ी डर गई और दीदी से गले लगकर रोने लगी। फिर दीदी ने प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरते हुए दोबारा पूछा। तब मैंने दीदी को सब कुछ सच बता दिया, जो भी जीजा ने मेरे साथ किया था। तब मैंने दीदी से पूछा, लेकिन आपको इस सब के बारे में कैसे पता चला? तब दीदी ने बताया कि पंद्रह बीस दिनों से उन्हें हर सुबह उठने के बाद बहुत कमज़ोरी महसूस होती थी और वो कोई भी काम ठीक से नहीं कर पा रही थी। फिर डॉक्टर के पास गई और डॉक्टर ने टेस्ट करवाए। तब उन्हें पता चला उन्हें काफ़ी दिनों से लगातार नींद की दवाई दी जा रही थी। तब मैंने तुम्हारे जीजा जी के बैंक में पता किया तो उन्हें पता चला कि तेरे जीजा जी हर रोज़ किसी न किसी बहाने छुट्टी लेकर जल्दी घर वापस चले आते हैं। जिसके बाद दीदी को यह सब समझने में ज़रा भी देर नहीं लगी कि यह सब क्या चल रहा है। दीदी ने उसी वक्त पुलिस को बुला लिया और पुलिस को सब कुछ सच बता दिया। पुलिस ने रिपोर्ट के आधार पर जीजा जी को गिरफ्तार कर लिया, जिसके कुछ दिनों बाद ही दीदी ने जीजा जी को तलाक दे दिया। दोस्तों, ये कहानी एक काल्पनिक कहानी है और हमारे समाज में ऐसे किस्से अक्सर सुनने को भी मिलते हैं। बस हमें ज़रूरत है तो ऐसी बातों को समाज के सामने लाने की, ताकि किसी भी बहन बेटी की इज्जत ऐसे लोगों से बची रहे और उन्हें उनके किए की सज़ा मिली मिलकर रहे। आपका इस कहानी को लेकर क्या विचार है? अपनी राय comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।